हेलो एवरीवन, मैं डॉक्टर Tanuja kumari आप सभी का स्वागत अपने यूट्यूब चैनल में करती हूँ। आज मैं बेबीलोनियन सभ्यता के अंतर्गत जो धार्मिक व्यवस्था विद्यमान रही थी उस पर चर्चा करूँगी। बेबीलोनियन सभ्यता विश्व के प्राचीन सभ्यताओं और संस्कृतियों में विशिष्ट स्थान रखती है और हम देखते हैं कि बेबीलोनियन सभ्यता में भी विश्व की प्राचीन सभ्यताओं और संस्कृतियों की तरह बहुदेववाद का प्रचलन रहा था। सुमेरियन धर्म की विभिन्न विशेषताओं को भी बेबीलोनियन धार्मिक व्यवस्था में शामिल किया गया था और यही कारण रहा था कि बेबीलोनियन सभ्यता में हमें सुमेरियन देवी देवताओं का उल्लेख मिलता है। अब आगे मैं विस्तार से बेबीलोनियन सभ्यता के धार्मिक व्यवस्था के संदर्भ में चर्चा करूँगी। बेबीलोनियन सभ्यता में यदि हम प्रमुख देवी देवताओं के संदर्भ में बात करें तो हमें यह जानकारी मिलती है कि बेबीलोनियन सभ्यता में एक देव मंडल की त्रिमूर्ति विद्यमान रही थी, जिसमें आकाश के देवता के रूप में अनु, अंतरिक्ष तथा पृथ्वी के देवता के रूप में एनलिल और जल देवता के रूप में ईया उपस्थित रहे थे। नेक्स्ट यहाँ पे यदि हम सर्वप्रमुख देवता के संदर्भ में बात करें तो यहाँ पे हम यह देखते हैं कि बेबीलोनियन सभ्यता में जैसे जैसे नगरों का महत्व बढ़ता चला गया, सर्वप्रमुख देवता के रूप में मर्दुक ने जगह ले ली थी। वास्तव में हम्मुराबी के समय बेबीलोनिया में मर्दुक सर्वप्रमुख देवता के रूप में स्थापित हो चुके थे। बेबीलोनिया सभ्यता में मर्दुक सर्वप्रमुख देवता थे। इस संदर्भ में इतिहासकार एनुमा एलिस जैसी रचना का साक्ष्य देते हैं, जिसमें मुख्य पात्र के रूप में बेबीलोन के देवता मर्दुक का उल्लेख है। एनुमा एलिस की रचना द्वितीय या सेकेंड सेंचुरी ईसा पूर्व अक्कद भाषा में की गई थी। नेक्स्ट यहाँ पे यदि हम कुल देवता के संदर्भ में बात करें तो यहाँ पे हम यह देखते हैं कि बेबीलोनियन सभ्यता में प्रत्येक परिवार का एक कुल देवता हुआ करता था तथा परिवार के द्वारा अपने कुल देवता की मिट्टी की मूर्ति बनाकर उसकी पूजा की जाती थी। परिवार का प्रमुख सदस्य इस कुल देवता का पुजारी हुआ करता था। बेबीलोनियन सभ्यता से हमें यह भी जानकारी मिलती है कि प्रत्येक नगर का अपना एक इष्ट देवता हुआ करते थे, जिनके लिए मंदिरों का निर्माण किया गया था तथा इस नगर देवता की पूजा नगर के शासक मुख्य पुजारी बनकर किया करते थे। नेक्स्ट यहाँ पे यदि हम और अधिक बात करें धार्मिक व्यवस्था के संदर्भ में तो हमें यह जानकारी प्राप्त होती है कि बेबीलोनियन सभ्यता में राष्ट्र का भी एक देवता हुआ करता था तथा इस देवता की मंदिर राजधानी में होती थी, जहाँ राजा मुख्य पुजारी बनकर इस देवता की पूजा किया करते थे।
आगे यहाँ पे यदि हम पूजा की पद्धति के संदर्भ में बात करें तो यह हम देखते हैं कि देवताओं के लिए बलिदान मंदिर के बाहर चढ़ाए जाते थे। साथ ही साथ पूजा साधारण जनता के द्वारा दूर से ही किया जाता था। वहीं राजघराने से संबंधित लोग और पुजारी देवता के समीप बैठकर पूजा किया करते थे। बेबीलोनियन सभ्यता से हमें यह भी जानकारी मिलती है कि देवताओं को प्रसन्न करने के लिए लोग घी, तेल, दूध, मधु देवताओं को अर्पित किया करते थे, जिसका उपयोग पुजारी वर्ग के द्वारा किया जाता था। नेक्स्ट यहाँ पे यदि हम प्रमुख पुजारी के संदर्भ में बात करें तो हमें यह जानकारी मिलती है कि बेबीलोनियन सभ्यता में यह माना जाता था कि देवता अपनी इच्छाओं को प्रमुख पुजारी को व्यक्त करते हैं। देवताओं के मंदिरों के निर्माण और उनके देख रेख की ज़िम्मेदारी प्रमुख पुजारी की ही होती थी। वास्तव में बेबीलोनियन सभ्यता में अप्रत्यक्ष रूप से प्रधान पुजारी देवता के प्रतिनिधि के रूप में शासन करता था, जिसके परिणाम स्वरूप प्रधान पुजारी सबसे प्रभावशाली और शक्तिशाली व्यक्ति होता था। नेक्स्ट यहाँ पे यदि हम प्रधान पुजारी की नियुक्ति के संदर्भ में बात करें तो हम यह देखते हैं कि बेबीलोनियन सभ्यता में प्रधान पुजारी की नियुक्ति कुछ शकुन को आधार मानकर की जाती थी तथा वर्षों की गणना प्रधान पुजारी की नियुक्ति के दिन से ही प्रारंभ होती थी। बेबीलोनियन सभ्यता में पुरोहित वर्ग के हाथ में शासन व्यवस्था रहने के कारण समाज में पुरोहित वर्ग के प्रभाव और महत्व में काफ़ी वृद्धि हुई थी। बेबीलोनियन सभ्यता से हमें यह भी जानकारी मिलती है कि पुरोहित तीन वर्गों में विभाजित हुआ करते थे। इनमें पहला वर्ग में वो पुजारी को रखा गया था जो देवताओं को प्रसन्न करने के लिए अपने जादू के माध्यम से दानवों को भगा देते थे। दूसरे वर्ग में ऐसे पुरोहित रहे थे जो भविष्य के संदर्भ में भविष्यवाणी किया करते थे तथा तीसरे वर्ग में ऐसे पुरोहितों को रखा गया था जो मंत्र, संगीत और प्रार्थनाओं से देवताओं को प्रसन्न किया करते थे। नेक्स्ट यहाँ पे यदि हम माश माश के संदर्भ में बात करें तो हम यह देखते हैं कि बेबीलोनियन सभ्यता में हमें पुजारियों के एक ऐसे वर्ग का उल्लेख मिलता है जो देवताओं को प्रसन्न करने के लिए जादू की सहायता लेते थे और इन्हें माश माश कहा जाता था। बेबीलोनियन सभ्यता में हमें यह भी जानकारी मिलती है कि ऐसे पुरोहित वर्ग जो जादू जानते थे और क्रुद्ध देवताओं को प्रसन्न करने में सक्षम थे, उन्हें कालू कहा जाता था।
बेबीलोनियन सभ्यता में पुरोहितों में जो प्रधान कालू होता था, वह सबसे महत्वपूर्ण पुरोहित समझा जाता था तथा इसका पद वंशानुगत हुआ करता था। नेक्स्ट यहाँ पे यदि हम बेल मर्दुक के संदर्भ में बात करें तो हमें यह जानकारी मिलती है कि सुमेर के महत्वपूर्ण देवता एनलिल को बेल नाम दिया गया था तथा उसका संबंध सेमेटिक देवता मर्दुक के साथ स्थापित किया गया था और उन्हें बेबीलोनिया के सर्वोच्च देवता के रूप में बेल मर्दुक के रूप में पूजा जाने लगा था। बेबीलोनियन सभ्यता में हमें ईस्टर देवी के संदर्भ में भी जानकारी मिलती है, जो सेमेटिक देवती, देवी रही थी, जिनका मंदिर एरेक में स्थित था। ईस्टर देवी को ही बाद में एशिया में प्रेम की देवी के रूप में मान्यता मिली थी तथा इन्हें रोम में वीनस तथा यूनान में एफ्रोडाइटिस नाम से पुकारा गया है। नेक्स्ट यहाँ पे यदि हम तामूज के संदर्भ में बात करें, बेबीलोनियन सभ्यता में तामूज प्रमुख देवता के रूप में पूजे जाते थे, जो नौ जीवन के प्रतीक देवता थे। तामूज को इस्तर का पुत्र, प्रेमी और भाई कहा गया है। पतझड़ के समय इसकी मृत्यु तथा बसंत के समय इसके पुनर्जन्म का वर्णन मिलता है। नेक्स्ट यहाँ पे यदि हम शमस के संदर्भ में बात करें तो हम यह देखते हैं कि सेमेटिक देवता के रूप में सूर्य देवता शमश भी काफी महत्वपूर्ण रहे थे, जिनका मंदिर लारसा में स्थापित किया गया था। आगे जब हम यहाँ पे धर्म के उद्देश्य के संदर्भ में बात करते हैं तो हमें यह जानकारी मिलती है कि बेबीलोनियन धर्म का उद्देश्य यह था कि जनसाधारण अपने द्वारा किए गए पापों का प्रायश्चित देवताओं के समक्ष करें तथा भौतिक सुखों को प्राप्त कर सकें। वास्तव में बेबीलोनिया का धर्म आध्यात्मिक नहीं था, बल्कि भौतिक था, जिसमें स्वार्थ और भय की भावना निहित रही थी। आगे यहाँ पे यदि हम बात करते हैं भौतिक सुख के संदर्भ में तो हमें यह जानकारी मिलती है कि बेबीलोनियन सभ्यता में लोगों के द्वारा देवताओं की पूजा अच्छे पैदावार, संतान के जन्म, व्यापार व्यवसाय में लाभ, पारिवारिक समृद्धि जैसे भौतिक सुखों को प्राप्त करने के लिए की जाती थी। बेबीलोनियन सभ्यता में भूत और प्रेत के भय से मुक्त होने के लिए लोगों के द्वारा ताबीज और देवताओं की लघु मूर्तियों के मालों को धारण किया जाता था। नेरगल के संदर्भ में यदि यहाँ पे चर्चा की जाए तो हमें यह जानकारी मिलती है कि बेबीलोनियन सभ्यता में भूत प्रेतों पर लोगों का विश्वास था और प्लेग और नरक के देवता के रूप में नेरगल की पूजा की जाती थी।
भूत प्रेतों से सुरक्षा के लिए भी हमें जो है ये जानकारी मिलती है कि बेबीलोनियन धर्म के अंतर्गत पूजा का एक उद्देश्य भूत प्रेतों के भय से मुक्त होना भी रहा था। बेबीलोनियन सभ्यता में हम यह देखते हैं कि परलोक की कल्पना की गई थी, जिसका उदाहरण हमें गिलगमेश आख्यान से प्राप्त होता है, जिसमें यमलोक की यात्रा का वर्णन किया गया है तथा इसके बारहवें खंड में परलोक का वर्णन भी किया गया है। नेक्स्ट यहाँ पे यदि हम परलोक में शांति के संदर्भ में बात करें तो हम यह देखते हैं कि बेबीलोनियन सभ्यता में यह धार्मिक विश्वास था कि मृत्यु होने पर उसी व्यक्ति को परलोक में शांति मिलती है, जिसके संबंधी और रिश्तेदार उसके समाधि पर निरंतर आहार और पेय पदार्थ अर्पित करते रहते हैं। बेबीलोनियन सभ्यता में यह विश्वास किया जाता था कि यदि किसी मृत व्यक्ति की समाधि पर उसके संबंधियों के द्वारा आहार और पेय पदार्थ नहीं अर्पित किए जाते हैं तो ऐसे व्यक्ति प्रेत और भूत प्रेत बनकर सड़कों पर विचरण करते हैं और नालियों का पानी पिया करते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे शकुन के संदर्भ में यदि बात की जाए तो बेबीलोनियन सभ्यता में पुरोहित वर्ग का एक ऐसा वर्ग भी था जो किसी कार्य के अच्छे या बुरे फल के होने या नहीं होने के लिए शकुनों का अध्ययन करता था। पुरोहित वर्ग के द्वारा अच्छे शकुन बताने पर ही महत्वपूर्ण कार्य संपादित किए जाते थे। पुरोहितों के द्वारा शकुनों का अध्ययन करने के लिए यकृत विधि का प्रयोग किया जाता था, जिसमें बलि दिए गए भेड़ के यकृत पर उत्पन्न चिन्हों के आधार पर निर्णय लिया जाता था। यकृत पर उत्पन्न चिन्ह से भविष्य की परिकल्पना की जाती थी। पुरोहित वर्ग के शकुन विचारक वर्ग के विद्यार्थियों को शिक्षित करने के लिए यकृत की मिट्टी से बनी अनुकृतियाँ प्राप्त हुई हैं, जिनमें यकृत के प्रत्येक भाग के चिन्हों का कीलाक्षर लिपि में अर्थ लिखा हुआ है। बेबीलोनियन सभ्यता में हम यह भी देखते हैं कि शुभ और अशुभ भविष्य के अध्ययन के लिए ज्योतिष चंद्र पंचांग का प्रयोग किया करते थे। राजा के द्वारा ज्योतिषियों को सहायता करने के लिए पंचांग में परिवर्तन भी किए जाते थे। चंद्र की गति का अध्ययन करते समय प्रत्येक महीने के प्रथम दिन को निश्चित करना तथा सौर वर्ष के साथ चंद्र वर्ष का मेल करने के लिए कभी-कभी किसी-किसी वर्ष में अतिरिक्त महीने भी ज्योतिषियों के द्वारा जोड़ दिए जाते थे।
बेबीलोनियन सभ्यता में लोगों में भूत प्रेतों का अत्यधिक भय रहा था। यही कारण था कि वो मृतकों को भूमि में गाड़ देते थे या जला देने के बाद अस्थियों को घड़े में रखकर उस घड़े को भूमि में गाड़ दिया करते थे। मृतक के शव को जलाते समय भी विशेष सावधानी रखी जाती थी कि शव पूरी तरह से जल जाए। नेक्स्ट यहाँ पे यदि हम स्त्री पुरोहित के संदर्भ में बात करें तो हम ये देखते हैं कि ऊँचे खानदानों से आने वाली लड़कियों को विधिवत तरीके से पुरोहित बनाया जाता था तथा यह अपेक्षा की जाती थी कि इन स्त्री पुरोहितों के द्वारा उच्च नैतिक आचरण का अनुसरण किया जाएगा। इन स्त्री पुरोहितों की नियुक्ति शकुनों के आधार पर की जाती थी। नेक्स्ट यहाँ पे यदि हम दीर्घ जीवन काल के संदर्भ में बात करें तो हम यह देखते हैं कि बेबीलोनियन सभ्यता में लोगों का यह धार्मिक विश्वास था कि देवताओं की कृपा से ही और उनकी पूजा और उन्हें बलिदान देकर ही दीर्घ जीवन को प्राप्त किया जा सकता है। बलि प्रथा के संदर्भ में भी हमें जानकारी प्राप्त होती है। बेबीलोनियन सभ्यता में भेड़ों, बकरों और सुअरों की बलि दी जाती थी, जिसका उद्देश्य देवताओं को प्रसन्न करना होता था। बलि देते समय कर्म कांडों से पूजा संपन्न की जाती थी। मंदिरों में बलिदान स्थान निश्चित हुआ करते थे। नेक्स्ट यहाँ पे यदि हम ग्रहों और सितारों के महत्व के संदर्भ में बात करें तो हम यह देखते हैं कि बेबीलोनियन सभ्यता की धार्मिक व्यवस्था ग्रहों और सितारों की पूजा अर्चना पर आधारित रही थी और यही कारण है कि सूर्य पूजा और चंद्र पूजा को काफी महत्व दिया गया था। यदि हम देवताओं के निवास स्थान के संदर्भ में बात करते हैं तो हमें यह जानकारी मिलती है कि बेबीलोनियन सभ्यता में लोगों का यह विश्वास रहा था कि देवता न सिर्फ मंदिरों में निवास करते हैं, बल्कि स्वर्ग में भी उनका निवास स्थान है। पाप और पुण्य फल को ये लेकर के भी बेबीलोनियन सभ्यता के लोगों में विश्वास रहा था। बेबीलोनियन सभ्यता में लोगों का यह धार्मिक विश्वास था कि मनुष्य को अपने इसी जीवन में पापों का फल भुगतना पड़ता है और साथ ही साथ किए गए पुण्य के लिए पुरस्कार भी इसी जीवन में मिलता है। नेक्स्ट यहाँ पे यदि हम पुनर्जन्म के संदर्भ में बात करें तो हमें यह जानकारी मिलती है कि बेबीलोनियन सभ्यता में लोगों का विश्वास रहा था कि देवता के द्वारा मनुष्य को सिर्फ एक जीवन दिया जाता है तथा इस जीवन के समाप्त होने के बाद मनुष्य परलोक चला जाता है, जहाँ से वह पुनर्जन्म के द्वारा इस दुनिया में फिर से नहीं आता है।
आगे यहाँ पे यदि हम एन2 के संदर्भ में बात करें कि ये क्या है तो हमें यह जानकारी मिलती है कि धार्मिक व्यवस्था के अंतर्गत हम यह देखते हैं कि बेबीलोनियन सभ्यता में देवदासी प्रथा उपस्थित रही थी तथा प्रधान देवदासी को एंतु कहा जाता था, जो कि सामाजिक प्रतिष्ठा की दृष्टि से काफी महत्वपूर्ण पद हुआ करता था। और यही कारण है कि इस पद के लिए न सिर्फ नागरिक बल्कि सम्राट भी अपनी पुत्रियों को देने के लिए तत्पर रहते थे। हम्मुराबी की संहिता में एंतु को विवाह करने की भी अनुमति दी गई थी। मंदिर में जिस हिस्से में वह निवास किया करती थी, उस हिस्से को गीपारू रूप या एपिगार कहा जाता था। नेक्स्ट यहाँ पे यदि हम नादीतु के संदर्भ में बात करें तो हम यह देखते हैं कि धार्मिक व्यवस्था के अंतर्गत बेबीलोनियन सभ्यता की मंदिरों में स्त्रियों का एक अन्य वर्ग भी उपस्थित था, जिसे नदीतु कहा जाता था। हम्मुराबी की विधि संहिता के अनुसार इन्हें विवाह करने की स्वतंत्रता नहीं थी। अगर वे विवाह करना चाहती थीं तो उन्हें अपने पद का त्याग करना पड़ता था। इनके निवास स्थान को गागू कहा जाता था। इस प्रकार हमने यह देखा कि बेबीलोनिया की सभ्यता में धार्मिक महत्व स्थापित रहा था। लोगों का यह विश्वास था कि देवताओं को प्रसन्न कर भौतिक सुखों को प्राप्त किया जा सकता है तथा बेबीलोनिया की धार्मिक व्यवस्था में पुरोहित वर्ग को काफी महत्व प्राप्त था, क्योंकि जनसाधारण का यह विश्वास था कि देवता अपनी इच्छाएँ उन्हीं के माध्यम से लोगों तक पहुंचाते हैं। इसी के साथ मैं अपने इस वीडियो की आज के इस चर्चा को यहीं पे विराम देती हूँ। अपने अगले वीडियो में मैं बेबीलोनिया की सभ्यता के संदर्भ में कला और संस्कृति पर चर्चा करूँगी। Thank you, stay connected.